हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस YouTube channel learn till life में। तो आज है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च और इस सेशन में the Hindu editorial का वोकेबलरी कवर करते हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए और एक बारी से कमेंट सेशन में जल्दी से जय हिंद लिख दीजिए ताकि सेशन को शुरू किया जाए। तो चलिए देखते हैं कि आज का वर्ड क्या रहने वाला है। वर्ड की बात करें तो पहला वर्ड आपके सामने है, वर्ड है कंटेस्टिंग। कंटेस्टिंग की बात करें तो एक वर्ब है। कंटेस्टिंग क्या है? एक वर्ब है। तो वर्ड के साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम है लाइक सीडीएस हो गया, एनडीए हो गया, एफकैट हो गया, तो इन सारे में आपसे पार्ट्स ऑफ स्पीच से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। वहाँ पे वर्ड दे दिया रहेगा और पूछ लिया जाएगा कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर कंटेस्टिंग का मीनिंग क्या होता है। अगर इसके इंग्लिश मीनिंग की बात करें तो इसका इंग्लिश मीनिंग होता है engage in competition to attain a position of power, ठीक है। यानी कि इंगेज होना किसी कंपटीशन में, यानी कि कोई प्रतियोगिता हो रहा है तो उसमें शामिल होना। मान लीजिए कि कोई पोजीशन पाने के लिए, जैसे मान लीजिए कि अगर आपके स्कूल में एग्जाम होता है तो एग्जाम में आप पार्टिसिपेट करते हैं ताकि आपका पोजीशन अच्छा है, आपका रैंक अच्छा है, ठीक है, यानी कि आप क्लास में टॉप करने के लिए, या कोई भी कंटेस्ट हो रहा है, जैसे मान लीजिए कि क्विज कंपटीशन हो रहा है जीके का, तो उसमें भी आप पार्टिसिपेट करते हैं ताकि आपको प्राइज वगैरह मिले। तो कंटेस्टिंग का सिंपली हिंदी मीनिंग होता है प्रतियोगिता। क्या होता है? प्रतियोगिता, उसमें शामिल होना, ठीक है, प्रतियोगिता में शामिल होना या फिर चुनाव लड़ना भी बोल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि पार्टी रूल करने के लिए, आप सत्ता में आने के लिए क्या होता है, लोग चुनाव लड़ते हैं और चुनाव लड़के क्या करते हैं, उन्हें एक पोजीशन मिल जाता है जिस भी पद पे वो लड़ते हैं, लाइक विधायक हो गया, मुखिया हो गया, ठीक है, पीएम सीएम, तो वो लोग क्या कर रहे हैं, इलेक्शन लड़ रहे हैं, यानी कि कंटेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वो वहाँ पे क्या होता है, कंपटीशन होता है, लोग चुनते हैं, बहुत सारे लोग रहते हैं और उसमें से चुनना होता है। तो लोग जिनको चुनते हैं वो सत्ता में आते हैं और हमें रूल करते हैं। तो इसका अगर सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स डिबेटेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डिबेटेड, आर्ग्यूड, चैलेंज्ड या फिर इम्पग्न, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो वर्ड कंटेस्टिंग हो गया जि, जिसका मीनिंग होता है चुनाव लड़ना या प्रतियोगिता में शामिल होना, आर्ग्यूड, चैलेंज, इम्पग्न, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो देखिए जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है उससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी एक्स्ट्रा वर्ड पता हो तो आप कमेंट सेशन में जरूर लिखिएगा, और वर्ड के साथ साथ जो भी यहाँ पे रिलेवेंट पिक्चर इंसर्ट किया जाता है उसे भी देखते चलिएगा, क्योंकि ये हमें हेल्प करता है चीज़ें विजुअलाइज करके आसानी से याद करने में। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रस्सा खींचने का कंपटीशन हो रहा है, तो इसमें जो भी स्ट्रांग होगा, जो भी स्ट्रांग होगा वो क्या करेगा, उस कंपटीशन को जीत पाएगा। तो I hope आपको पहला वर्ड क्लियर हो गया होगा। तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं सेकंड वर्ड क्या रहने वाला है। अगला वर्ड है स्ट्रगल्ड। तो स्ट्रगल की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। इस वर्ड से हम लोग भली बात ही वाकिफ हैं, क्योंकि हम लोग भी स्ट्रगल कर रहे हैं लाइफ में, कहीं ना कहीं आप तैयारी कर रहे हैं जिस भी एग्जाम का, तो क्या है, एक तरह का स्ट्रगल है। आप दिन रात मेहनत करके पढ़ाई कर रहे हैं और एग्जाम में किस लिए, अच्छा करने के लिए, आप अपना जॉब पाने के लिए। तो स्ट्रगल की बात करें तो एक एडजेक्टिव हो गया जिसका मीनिंग होता है स्ट्राइविंग टू अचीव और attain something in the face of difficulty और रेजिस्टेंस।
यानी कि बहुत सारी कठिनाइयाँ आ रही है हमारे लाइफ में, फिर भी हम लोग आगे बढ़ने का कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं ताकि कुछ हासिल कर पाएँ लाइफ में। क्या कर पाएँ? हासिल कर पाएँ, अचीव कर पाएँ, ठीक है। तो स्ट्रगल मतलब होता है संघर्षरत। क्या हो जाएगा? संघर्षरत, यानी कि संघर्ष करना लगातार। अगर सिनोनिम्स की बात कर लें तो एक्सक्रूशिएटिंग, हॉरोइंग, इंटेंस या फिर टॉर्चर्स, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं, पिक्चर में क्या दिखाया गया है, ये बंदा काफ़ी ज़्यादा लोड लेके चल रहा है, यानी कि स्ट्रगल कर रहा है लाइफ में। तो ऐसे सबको स्ट्रगल कर रहा है, आप भी कर रहे हैं, आपके फैमिली, आपके पिताजी स्ट्रगल कर रहे हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो, आप स्ट्रगल कर रहे हैं कि आने वाला जो आपका फ्यूचर हो उसमें आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो स्ट्रगल क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया जिसका मीनिंग होता है संघर्षरत। एक्सक्रूशिएटिंग, हॉरोइंग, इंटेंस, टॉर्चुअस इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे आप एक वर्ड देख पा रहे होंगे टॉर्चुअस में लास्ट में ओईएस आया है, ठीक है। तो जब ओईएस की अगर हम बात करें तो एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है। ये क्या होता है? एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है। देखिए दो चीज़ होता है, एक सफिक्स होता है और एक प्रीफिक्स होता है, ठीक है। तो प्रीफिक्स क्या होता है कि वर्ड के पहले लगता है और सफिक्स वर्ड के लास्ट में लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे सफिक्स के थ्रू हम वर्ड को पहचानना सीख पाएंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है। जैसे ओ यू एस बता दिए तो एक एडजेक्टिव सफिक्स हो गया। तो जब भी वर्ड आएगा तो साथ में आपको बताते चलेंगे, इस तरह आप उसको प्रैक्टिकली देख पाएंगे और नोट करके याद कर पाएंगे। अगला वर्ड है वर्ड। क्या है? वर्ड। वर्ड की बात करें तो एक वर्ब है। वर्ड यहाँ पे क्या है? एक वर्ब है। इसका मीनिंग होता है solemnly promise to do a specific thing, यानी कि किसी एक स्पेसिफिक थिंग यानी कि कुछ करने के लिए प्रॉमिस करना, वादा करना, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि हमसे कौन करते हैं वादा, जो पॉलिटिकल नेता होते हैं, जब उनको चुनाव में लड़ना होता है और जब चुनाव नज़दीक आता है तो आके हमसे झूठे वादे करके जाते हैं कि आपके शहर का, आपके गांव का, आपके मोहल्ला का विकास करेंगे, और जैसे ही वो इलेक्शन जीतते हैं दिखाई तक नहीं देते हैं। तो और मतलब क्या था, किसी चीज़ को करने के लिए प्रॉमिस करना, ठीक है, यानी कि शपथ लेना, वादा करना। सिनोनिम्स की अगर बात करें तो स्वेयर, प्लेज, प्रॉमिस या फिर एफॉर्म, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो वर्ड क्या हो गया, एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग होता है शपथ, स्वेयर, प्लेज, प्रॉमिस या फिर अफर्म इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देखते होंगे कि जैसे भी मतलब शपथ ग्रहण होता है, जैसे मान लीजिए कि कोई नया प्रेसिडेंट, नया पीएम, नया सीएम जब इलेक्ट किया जाता है तो उसके बाद से उनका शपथ ग्रहण यानी कि ओथ सेरेमनी होता है, ठीक है। ओथ मतलब भी क्या होता है, शपथ लेना, ओ ए टी एच, ठीक है, ओथ सेरेमनी होता है, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है कोलिजन। कोलिजन की बात करें तो एक नाउन हो गया। कोलिजन क्या हो गया, एक नाउन हो गया, क्योंकि लास्ट में आई ओ एन आया है, ठीक है। तो देखिए कोलिजन की बात करें तो लास्ट में इसके आई ओ एन आया है, ठीक है। तो जब भी वर्ड के लास्ट में आई ओ एन देखने को मिले तो वो वर्ड नाउन हो जाता है, क्योंकि आई ओ एन एक नाउन सफिक्स होता है, ठीक है। तो कोलिजन क्या हो गया, एक नाउन हो गया। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है a temporary alliance for combined action specially of political parties forming a government. जैसे अभी शुरू से ही चुनाव का हम बात कर रहे हैं, इलेक्शन का, जो भी वर्ड कवर किया उसमें इलेक्शन का ही बात आ रहा है। तो ये कोलिजन भी इलेक्शन से रिलेटेड वर्ड है, यानी कि जब सत्ता में आने के लिए जब वो क्या होता है कि अगर मान दो पार्टी मिलके एक गवर्नमेंट का निर्माण करती है, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि इलेक्शन हुआ, ठीक है, तीन पार्टी उसमें पार्टिसिपेट किया, तो जो एक पार्टी है वो अपना मतलब उतना बना पाया कि वो सत्ता में आ सकता है, लेकिन ये दो पार्टी क्या हो गई, उतना नहीं बना पाई, तो दोनों क्या करेंगे, एक साथ मिल जाएंगे और इससे ज़्यादा वोट वो हासिल कर पाएंगे। जब दोनों एक साथ मिल के अपना वोट को काउंट करेंगे तो क्या हो जाएगा, इस तीसरे बंदे से उसका ज़्यादा हो जाएगा, जिस वजह से वो क्या हो जाएगा, अपना गवर्नमेंट बना सकता है। तो यही कोलिजन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं गठबंधन। क्या बोलते हैं, गठबंधन बोलते हैं। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, गठबंधन हो जाएगा, यानी कि अलायंस भी बोल सकते हैं। इसका अलायंस भी सिनोनिम्स होता है, ठीक है, कोलिजन का अलायंस सिनोनिम्स होता है। तो गठबंधन इसका हिंदी मीनिंग हो गया। सिनोनिम्स की बात करें तो अलायंस हो गया, एफिलिएशन हो गया, ठीक है, अलायंस हो गया, एफिलिएशन हो गया, या कैसस हो जाएगा, या फिर फेडरेशन हो जाएगा। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, कोलिजन जो एक नाउन है, क्योंकि लास्ट में आई एन आया है, और इसका हिंदी मीनिंग गठबंधन होता है। अलायंस, एफिलिएशन, कॉसस या फिर कॉकस या फिर फेडरेशन इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। यहाँ पे आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे, तो पिक्चर में भी आप देख के विजुअलाइज करके चीज़ें याद कर सकते हैं कि लोग साथ में मिलके क्या कर रहे हैं, किसी चीज़ का फॉर्मेशन कर रहे हैं, किसी ग्रुप या कोई भी चीज़ आप मतलब खुद से सोच के रिलेट करके याद रख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है पिटीशन। पिटीशन वर्ड कल भी हम लोग कवर किए थे, कल भी इसे हम लोग कवर किए थे, तो ये हम आपको दे देंगे कि इसका आप सिनोनिम्स, इसका मीनिंग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क हो गया, समझ लीजिए कि एक तरह का होमवर्क हो गया। तो इसको हम यहाँ पे इसे ही छोड़ दे रहे हैं, आगे नहीं बता रहे हैं। आप इसको जरूर से कंप्लीट करके बताइएगा इसका मीनिंग वगैरह क्या होता है पिटीशन का, ठीक है। तो देखिए, और दूसरा होमवर्क अगर आपकी का बात करें तो दूसरा होमवर्क में यही हम बताते हैं कि जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है, कोशिश कीजिए इससे सेंटेंस बनाने का, ठीक है। इससे सेंटेंस अगर बनाते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। देखिए, वर्ड से सेंटेंस बनाएंगे तो वो चीज़ आपको आसानी से याद हो जाएगा, क्योंकि आपको सोचना पड़ेगा कि किस तरह का सेंटेंस बनाएंगे, कहाँ पे उसको फिट करेंगे, इसलिए वो वर्ड आपके माइंड में कुछ टाइम तक चलेगा और जिसके वजह से वो आपके माइंड में फिट हो जाएगा और वहीं पे याद हो जाएगा। तो ये काम कोशिश कीजिए जो आपको बता रहे हैं, ये काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प करने वाला है। नेक्स्ट वर्ड है आर्बिट्रेशन। देखिए यहाँ पे भी आई एन देखने को मिल रहा है, इसलिए ये भी क्या हो गया, एक नाउन हो गया, ठीक है। इसका मीनिंग होता है a person who settles a dispute और has ultimate authority in a manner, यानी कि कोई भी बंदा जो क्या कर रहा है कि कोई डिस्प्यूट हो रहा है, कोई विवाद हो रहा है, उसको सेटल कर देना, उसको फिक्स कर देना, ठीक है। तो उसको आर्बिट्रेशन बोलते हैं, यानी कि जो कर रहा है, यानी कि मध्यस्थ, यानी कि मान लीजिए कि दो गुट में कोई विवाद हुआ, ठीक है, ये दो गुट हो गया और कोई एक तीसरा बंदा बीच में आया और दोनों को क्या किया, साथ में बैठा के उसको उस मैटर को सॉल्व कर दिया, ठीक है, उसको का सॉल्यूशन निकाल दिया, तो उसको क्या बोलेंगे, आर्बिट्रेशन, यानी कि मध्यस्थ इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो आर्बिट्रेटर, मीडिएटर, मॉडरेटर या फिर रेफरी, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। देखिए रेफरी वर्ड से हम बता दे रहे हैं इस वर्ड को कि रेफरी क्या होता है कि जब हम लोग देखते हैं फुटबॉल मैच वगैरह या फिर बॉक्सिंग वगैरह, तो उसमें एक रेफरी होता है जो देखता है कि दोनों में कोई भी चीज़ हो रहा है तो उसको सेटल करता है कि हाँ कौन सही है कौन गलत है, सारा पॉइंट्स वो काउंट करके बताता है। तो I hope आपको आर्बिट्रेशन वर्ड समझ में आ गया। तो आर्बिट्रेटर, मीडिएटर, मॉडरेटर इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे पिक्चर में, पिक्चर आप यहाँ से देख लीजिए, हम थोड़ा सा हाइड हो जा रहा है।
तो देखिए पिक्चर देख लिए और भी देखिए दो लोग के बीच में मान लीजिए कोई भी चीज़ हो रहा है और तीसरा उसका रिजल्ट देख रहा है कि उसमें कौन सही है कौन गलत है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है स्टेटुअरी। स्टेटुअरी यहाँ पे एक एडजेक्टिव है। स्टेटुअरी क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है रिक्वायर्ड, परमिटेड और इनेक्टेड बाय स्टेच्यू, यानी कि कोई चीज़ जो क्या रिक्वायर्ड हो, जरूरत हो या उसका अनुमति मिला हो किसी इनेक्टेड, ठीक है, या स्टेच्यू स्टेच्यू द्वारा। तो स्टेटुअरी मतलब होता है वैधानिक। क्या होता है, वैधानिक, ठीक है, वैधानिक इसका हिंदी मीनिंग होता है। सिनोनिम की बात करें तो कैनन, लॉ, ऑर्डिनेंस या फिर परसेप्ट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। स्टेटुअरी मतलब क्या होता है, वैधानिक होता है, कैनन, लॉ, ऑर्डिनेंस, परसेप्ट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अगले वर्ड की बात करें तो अगला वर्ड है रेगुलेटेड। रेगुलेटेड यहाँ पे एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है रूल और directive made directive made and maintain by a authority, यानी कि कोई जो अथॉरिटी है, यानी कि जो अधिकार में है, उसके द्वारा किसी एक नियम को बनाया जा रहा है या डायरेक्टिव को, तो उसे रेगुलेटेड बोलेंगे। यानी कि कोई जिसके द्वारा कोई चीज़ संचालित किया जा रहा है, ठीक है, तो नियम वगैरह बनाया जा रहा है, रूल रेगुलेशन, उसको क्या बोलेंगे, रेगुलेटेड, यानी कि नियम इसका हिंदी मीनिंग हो गया। सिनोनिम्स की बात करें तो रूलिंग, ऑर्डर, डायरेक्टिव या फिर एक्ट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है, ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड रेगुलेटेड हो गया जिसका मीनिंग होता है नियम, रूलिंग, ऑर्डर, डायरेक्टिव, एक्ट, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नाइन्थ वर्ड की बात करें तो नाइन्थ वर्ड है बेनिफिशियल। बेनिफिशियल यहाँ पे एक एडजेक्टिव है। बहुत टाइम मतलब पिछले कुछ सेशन, अगर पिछला कुछ दो चार सेशन पीछे अगर आप देखे होंगे वीडियो तो उसमें बेनिफिशियरी बताए थे, तो यहाँ पे बेनिफिशियल है, बेनिफिशियरी का ही एडजेक्टिव फॉर्म है, लास्ट में ए एल आया है, तो मोस्टली वर्ड के लास्ट में ए एल जब आए तो वर्ड क्या हो जाता है, एडजेक्टिव हो जाता है। ये चीज़ आप नोट कर लीजिए। तो बेनिफिशियल मतलब होता है a person who derives advantage from something, यानी कि ऐसा बंदा जिसे कुछ चीज़ का लाभ मिल रहा है किसी चीज़ से, स्पेशली कोई एक ट्रस्ट हो गया या कोई लाइफ इंश्योरेंस कंपनी हो गया, उसके द्वारा उसे बेनिफिशियल बोलेंगे, यानी कि लाभार्थी इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। तो बेनिफिशियरीज या बेनिफिशियल दोनों सेम ही है। अगर सिनोनिम की बात करें तो एआरएस हो जाएगा, इनहेरिटर हो जाएगा, लेजेक्टिव हो जाएगा या फिर रेसिपिएंट हो जाएगा। तो बेनिफिशियल और बेनिफिशियरी में बस पार्ट्स ऑफ स्पीच का डिफरेंस है, और इसके हिंदी में इनका बात करें तो लाभार्थी हो जाएगा, ठीक है। एआरएस, इनहेरिटर, लेजेटी, रेसिपिएंट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है कॉम्पिटेंट। कॉम्पिटेंट यहाँ पे एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है having the necessary ability, knowledge और skill to do something successfully, यानी कि कोई ऐसा बंदा जिसके पास योग्यता हो, ज्ञान हो या फिर स्किल हो किसी चीज़ को सफलपूर्वक करने का, तो उसे कॉम्पिटेंट बोलेंगे। उसके लिए कौन सा वर्ड यूज होगा, कॉम्पिटेंट। तो कॉम्पिटेंट मतलब क्या होता है कि कोई भी ऐसा जिस जो जिसके पास एबिलिटी हो, यानी कि योग्यता हो, नॉलेज हो, ज्ञान हो, स्किल यानी कि कौशल हो किसी चीज़ को सफलपूर्वक करने के लिए, तो सक्षम इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। जैसे आप किसी काम के सक्षम हैं, योग्य हैं, जैसे मान लीजिए कि आपको कोडिंग आती है तो आप अगर एक वेब डेवलपमेंट है तो वेब वेब डेवलपिंग का काम कर सकते हैं, तो आप क्या है, कॉम्पिटेंट है उसके लायक, यानी कि सक्षम है, आप कोई वेबसाइट बना सकते हैं, कोई एप्लीकेशन बना सकते हैं। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो एडिक्वेट, कैपेबल, डिसेंट या फिर इफिशियंट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो एडिक्वेट मतलब क्या होता है, सफिशियंट यानी कि सक्षम, कैपेबल मतलब ही योग्य होता है, डिसेंट, इफिशियंट, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको वर्ड क्लियर हो गए होंगे। तो जो भी यहाँ पे वर्ड कवर कराया गया है सब कुछ अच्छे से समझा दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching, जय हिंद।